दोस्तों, अगर आप एक C S C V L E हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं, तो आप सभी के लिए csc के माध्यम से डीजीपे को लेकर एक बड़ा बदलाव कर दिया गया है। जितने भी C S C V L E Digipay को यूज करते हैं, डीजीपे से कैश विड्रॉल, मनी ट्रांसफ़र का काम करते हैं, उन सभी के लिए बड़ी अपडेट निकल के आ चुकी है। इसके साथ ही साथ डीजीपे का जो कमीशन स्ट्रक्चर है, कमीशन लिस्ट है, वो भी निकाल दी गई है। आज की इस वीडियो में बताएंगे कि डीजीपे के माध्यम से आप किस प्रकार से काम कर सकते हैं, डीजीपे में काम करने पे आपको कितने रुपए कमीशन मिलेगा, कितने रुपए निकालने पे, और इसमें आप कौन-कौन से काम को कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। तो अगर आप एक C S C V L E हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं, तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना। चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, C S C Digipay का जो एक इंटरफेस है आप सभी की स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार से रहता है। तो सबसे पहले अगर आप एक C S C V L E हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं, तो आप सभी को डीजीपे में काम करना अनिवार्य है। और इसके चलते, अ, डीजीपे में आप कौन-कौन सी सर्विसेज का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके बारे में यहाँ बताया गया है। सर्विसेज इन डीजीपे, डीजीपे के अंदर आप कैश विड्रॉल कर सकते हैं, माइक्रो एटीएम से कैश निकाल सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट चेक कर सकते हैं, डोमेस्टिक मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कैश डिपॉजिट कर सकते हैं, बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं और साथ ही साथ आप सभी अपने csc वॉलेट में पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं इसमें, अ, रिक्वायरमेंट की क्या-क्या आवश्यकता होती है। अगर आप एक C S C V L E हैं तो आपके पास एक शॉप होनी चाहिए, नहीं दुकान होनी चाहिए, आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर होना चाहिए, एक प्रिंटर होना चाहिए और आपके पास एक फिंगरप्रिंट डिवाइस होनी चाहिए, अ, वाईफाई इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, एक वेब कैमरा होना चाहिए और आपके पास एक पावर बैकअप होना चाहिए, क्योंकि लाइट के भरोसे अगर आप रहेंगे तो लाइट काफ़ी आती जाती रहती है, तो आपके पास इसीलिए एक इन्वर्टर का होना ज़रूरी है। और आपके पास I R I S device भी होनी चाहिए, स्कैनर डिवाइस भी होनी चाहिए, जिससे कि आंखों का रेटिना स्कैनर के भी लोगों के आप पैसे को विड्रॉ कर सकते हैं। जैसे कि बहुत से बुजुर्ग लोग आते हैं, उनका फिंगर नहीं लगता है, तो उस केस में आप उस मशीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं कि आप सभी डीजीपे को डाउनलोड आखिर कैसे करेंगे। तो डीजीपे को डाउनलोड करने के लिए आप सभी को अपने कंप्यूटर में या फिर मोबाइल में आपको गूगल पे सर्च करना है डीजीपे डाउनलोड। आप सभी के सामने इस प्रकार से पोर्टल ओपन हो जाएगा। आपको डाउनलोड डीजीपे पे क्लिक करना है और आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड जब कर लेंगे आपको अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आप जब आप इसको ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद आपको फर्स्ट इसमें साइन इन करना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पर जो भी आपकी CSC I D है वो CSC I D आप यहाँ डालेंगे, टिक मार्क पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर फिर आपको जो है प्रोसीड पे क्लिक करना है। फिर आप सभी के सामने ऑप्शंस आएगा ओटीपी भेजने का। तो यहाँ पर जो भी आपको ओटीपी चाहिए, जिस भी नंबर पे चाहिए, ईमेल पे या मोबाइल पे या फिर ईमेल और मोबाइल दोनों पे, तो उसका आप सिलेक्शन करेंगे, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। तो इसके बाद आपके उस नंबर पे ओटीपी जाएगा। ओटीपी डाल के जब आप सबमिट करेंगे तो आप सभी इस प्रकार से यहाँ पे जब ओटीपी डाल देंगे तो यहाँ पर आपको ऑथेंटिकेट कर देना है। ऑथेंटिकेट करने के बाद आप सभी का जो डीजीपे है इस प्रकार से ओपन हो जाएगा आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर ये डीजीपे का डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार से आप सभी को सामने देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आप सकते हैं, यहाँ से आपको डैशबोर्ड का ऑप्शन मिलता है, विड्रॉल यानी कि आप पैसे का निकासी कर सकते हैं, विड्रॉल कर सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट चेक कर सकते हैं, बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं, मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वॉलेट का टॉपअप कर सकते हैं, पे आउट कर सकते हैं। जो अमाउंट आप कस्टमर के बैंक से निकालेंगे उसको आप अपने सीधे बैंक में पे आउट के ज़रिए भेज सकते हैं एन ई एफ टी के द्वारा, और साथ ही साथ आप जो है I am P S के द्वारा। यहाँ से आप पासबुक पे क्लिक करके आपने जितनी भी ट्रांजैक्शन की उसकी हिस्ट्री चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब हम नीचे आएंगे थोड़ा सा और इसमें आप सभी किस प्रकार से कैश विड्रॉल करेंगे इसके बारे में जानकारी दी गई है। तो आपको कैश विड्रॉल करने के लिए आपको सबसे पहले फिंगरप्रिंट मशीन को अपने सिस्टम में कनेक्ट कर लेना है, चाहे आपका मंत्रा हो या मोर्फो हो, ठीक है। इसके बाद फिर आपको विड्रॉल ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर कस्टमर का जो भी बैंक हो उस बैंक को सेलेक्ट करेंगे, उसका आधार कार्ड नंबर डालेंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे। यहाँ मिनिमम सौ रुपये विड्रॉल कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आप एक बार में दस हज़ार रुपये तक निकाल सकते हैं। तो अमाउंट आप यहाँ डालेंगे, बॉक्स पे टिक करेंगे और फिर यहाँ पर आप स्कैन एंड प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। तो स्कैन एंड प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो आपकी बायोमेट्रिक में लाइट जल जाएगी, जहाँ पे आपको कस्टमर का फिंगर लगवाना है, जिसके बाद ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल हो जाएगा और उसके बैंक से पैसे कट के आपके वॉलेट में आ जाएंगे, डीजीपी वॉलेट में, और आपकी स्क्रीन पर आपका रिसिप्ट आ जाएगा। रिसिप्ट आप निकाल के कस्टमर को दे देंगे, ठीक है। अब आप मिनी स्टेटमेंट कैसे चेक करेंगे? मिनी स्टेटमेंट चेक करने के लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है मिनी स्टेटमेंट। तो इस प्रकार से आप सभी यहाँ पर मिनी स्टेटमेंट पे क्लिक करेंगे, बैंक को सिलेक्ट करेंगे, आधार कार्ड नंबर यहाँ डालेंगे, मोबाइल नंबर यहाँ डालेंगे, इस पर टिक करेंगे। इसके बाद आपको फिर से बायोमेट्रिक को स्कैन करना है, कस्टमर का फिंगर स्कैन करना है, फिर सबमिट करना है। तो उसकी जो भी स्टेटमेंट है, मिनी स्टेटमेंट, वो आप सभी की स्क्रीन पर शो हो जाएगा, आप कस्टमर को प्रिंट करके दे देंगे, ठीक है। बैलेंस इंक्वायरी कैसे करेंगे? बैलेंस इंक्वायरी का भी सेम प्रोसेस है, आपको उस पर टिक करना है, बैंक को सेलेक्ट करना है, आधार नंबर डालना है, मोबाइल नंबर डालना है, बॉक्स पे टिक करना है, कस्टमर का फिंगर लगवाना है। इस प्रकार से आप सभी यहाँ पर उसका भी काम ऐसे चेक कर सकते हैं बैलेंस को। ठीक ऐसे ही आप सभी वॉलेट टॉपअप कर सकते हैं और ठीक ऐसे ही आप सभी अपने बैंक में पैसे को पे आउट के द्वारा सेंड कर सकते हैं। इस प्रकार से आप सभी की विड्रॉल स्लिप निकलेगी जो कि आप कस्टमर को प्रिंट करके दे देंगे, ठीक है। हम बात कर लेते हैं डीजीपे कमीशन के बारे में। अगर आप सभी डीजीपे को यूज़ कर रहे हैं तो डीजीपे AEPS को यूज़ करने पे आपको कितना कमीशन मिलेगा इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप यहाँ पर सौ रुपये विड्रॉल करते हैं तो आपको इतना कमीशन मिलेगा। अगर आप एक हज़ार रुपये विड्रॉल करते हैं तो एक हज़ार रुपये आपको यहाँ पर लगभग तीन रुपये कमीशन मिलता है। ठीक वैसे ही अगर आप यहाँ पर तीन हज़ार रुपये तक विड्रॉ करते हैं तो आपको यहाँ पर ग्यारह रुपये का कमीशन देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा कमीशन है, ठीक है। और यहाँ से आप माइक्रो एटीएम के थ्रू भी लोगों के पैसे को निकाल सकते हैं। जैसे किसी के पास एटीएम कार्ड है तो उसका भी आपसे भी बैलेंस निकाल सकते हैं। अगर आपको ये ट्रेनिंग मटेरियल आपको चाहिए तो आप सभी हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़े रहिएगा, वहाँ पे मैं आपको इसका जो पीडीएफ है प्रोवाइड करा दूंगा, जिसको देख के आप सभी बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं कैसे कैसे काम करना है और कितना कमीशन आप सभी को मिलेगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप सभी अच्छे से समझ गए होंगे और अगर आपके मन में कोई भी कन्फ्यूजन डाउट है तो आप सभी हमें comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।